Hello friends, welcome to Vigyan Sarovar. आज हम लोग प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जो कि पहले हम प्लांट हार्मोन डिस्कस कर चुके हैं उसी के उसी का ये सेकंड पार्ट है। तो हमने वहाँ पे 15 क्वेश्चन डिस्कस किए थे, इसके बाद हम उसके आगे के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, the following statement are related to plant tissue culture. Plant tissue culture से रिलेशन इस क्वेश्चन का है और अगर आपने प्लांट टिश्यू कल्चर थोड़ा बहुत भी पढ़ा होगा तो आपको उसके बारे में आइडिया होगा। हम्म, तो प्लांट टिश्यू कल्चर बेसिकली क्या होता है कि क्योंकि प्लांट के पास ही कैपेबिलिटी होती है टोटीपोटेंसी की कि उसके किसी भी सोमैटिक सेल से होल प्लांट को जनरेट किया जा सकता है, उसको हम लोग प्लांट टिश्यू कल्चर कहते हैं। गोटिलियब ने 1902 में इसके बारे में बताया था कि प्लांट के पास कैपेबिलिटी होती टोटीपोटेंसी की और कैलस का फॉर्मेशन होता है और कैलस से किसी भी पर्टिकुलर पार्ट को इंड्यूस किया जा सकता है। तो सबसे पहले यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट दिए हैं प्लांट टिश्यू कल्चर के रेफरेंस में, उसके बारे में हमें बताना है। सबसे पहले दिया है the friable callus provide the inoculum to form cell suspension culture. पहले तो फ्राइबल का मतलब समझ में आना, बहुत सारे ऐसे मीनिंग होते हैं जिनके मतलब नहीं पता होने की वजह से हम क्वेश्चन नहीं कर पाते हैं। फ्राइबल का मतलब होता है लाइक फ्लपी, फ्लपी टाइप का, या आप लाइक सैंड, जैसे सैंड को अगर आप हाथ में लेंगे तो वो क्या होती है कि धीरे धीरे पूरा बाहर निकल जाती है। तो फ्राइबल मीन्स कि भुरभुरा टाइप का, जिसको हम लोग हिंदी में बोल सकते हैं भुरभुरा टाइप का। Friable callus provide inoculum to form cell suspension culture. जैसे मान लीजिए आपके पास एक ये कैलस है इस तरह का और एक कैलस थोड़ा इस टाइप से है जो कि फ्लफी टाइप का है, तो सेल्स का सस्पेंशन बनाना मतलब कल्चर करना किसमें आसान है, जो कि थोड़ा फ्लफी टाइप का होगा। तो इसलिए हमारा ये स्टेटमेंट करेक्ट है। सेकेंड है the process known as habituation refer to property of callus losing the requirement of auxin और cytokinin during long term culture. जैसे कि जब हम लोग प्लांट टिश्यू कल्चर शुरू करते हैं तो उस समय ऑक्सिन और साइटोकाइनिन का एक बैलेंस रेशियो डालते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर उस बैलेंस रेशियो को नहीं डालेंगे तो क्या होता है कि जैसे प्रॉपर हमें शूट का इंडक्शन करना है, रूट का इंडक्शन करना है या फिर कैलस का इंडक्शन करना है, तो आपको एक, एक कन्फाइंड अमाउंट डालना पड़ता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि ये बोला गया है कि अगर लॉन्ग टर्म ये कल्चर किया जाता है तो प्लांट में वो कैपेबिलिटी आ जाती है कि उसको बाहर से ऑक्सिन और साइटोकाइनिन देने की ज़रूरत नहीं होती है। हैबिचुएशन मतलब कि सीजेज इट्स रिस्पॉन्स, अपने रिस्पॉन्स को सीज कर देता है और उसको अपनी प्रॉपर्टी को लूज कर देता है कि उसको ऑक्सिन और साइटोकाइनिन चाहिए। तो इस प्रोसेस को हैबिचुएशन कहते हैं। तो ये वाला भी सेंटेंस हमारा सही है। Cellulase and pectinase enzymes are usually used for generating protoplasm culture. Protoplast क्या होता है? सेल वॉल लेस cell. जैसा आपको पता है कि प्लांट सेल के बाहर क्या होती है, एक सेल वॉल होती है, और ये सेल वॉल जब लूज हो जाती है तो इसको क्या बोला जाता है, सेल वॉल लेस, तो इसको प्रोटोप्लाज्म बोला जाता है। तो बाहर की सेल अगर हट जाएगी तो उसको हम लोग बोलते हैं प्रोटोप्लास्ट। और ये कैसे बनता है, दो एंजाइम की प्रेजेंस में इस ये करा जा सकता है, प्रोटोप्लाज्म को जनरेट किया जा सकता है, सेलुलेज और पेक्टिनेज। तो इसलिए हमारा ये ऑप्शन भी सही है। During the somatic embryo development torpedo stage embryo is formed before heart stage embryo. देखिए जब सोमैटिक एम्ब्रियो, देखिए वैसे क्या होता है कि जब प्लांट का डेवलपमेंट होता है तो बहुत सारे स्टेजेज आते हैं और एट सेल स्टेज आता है, फिर इसके बाद टॉर्पीडो, हार्ट स्टेज, ये सारे स्टेजेस आते हैं। लेकिन जब हम प्लांट टिश्यू कल्चर लेबोरेटरी में सोमैटिक एम्ब्रियो को इंड्यूस कर रहे हैं तो वहाँ पे वो नॉर्मल प्रोसेस जो होता है वो नहीं होता है, डायरेक्टली सोमैटिक एम्ब्रियो डेवलप कर जाता है। तो इसलिए हमारा ये ऑप्शन रॉन्ग हो गया। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा ऑप्शन सही है ए बी एंड सी, तो फर्स्ट वाला ऑप्शन हमारा करेक्ट हो गया। इसके बाद अगर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है Given below is comprising the various term associated with the plant tissue culture in column A and B. ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको मैच मिलाना है। देखिए जितने भी मैच वाले क्वेश्चन होते हैं वो बहुत सिंप्लीफाइड वे में कभी-कभी दिए रहते हैं कि अगर आपने सिर्फ दो मैच मिला लिए तो आपका क्वेश्चन डेफिनेट है कि सही हो जाएगा। तो इसलिए मैच के क्वेश्चन आप ज़रूर एक बार देखा करिए, उसको छोड़ा मत करिए। तो देखिए यहाँ पे क्या है कि ऑक्सिन के, ऑक्सिन किससे कोरिलेशन शो कर रहा है, ऑक्सिन रिलेशन शो कर रहा है इंडोल थ्री एसिटिक एसिड, जो कि एक नेचुरल ऑक्सिन है। Auxin is a group of hormone, मतलब एक ग्रुप बना दिया गया जिसको ऑक्सिन नाम दिया गया और उस ग्रुप में बहुत सारे हार्मोन हैं, जैसे कि इंडोल थ्री एसिटिक एसिड ये भी एक ऑक्सिन है, आई बी ए ये भी एक ऑक्सिन है। तो फिर इसके बाद प्रोटोप्लाज्म कल्चर अगर करते हैं, प्रोटोप्लास्ट कल्चर करते हैं तो जैसा भी हमने बताया कि पेक्टिनेज और सेलुलेज चाहिए। अगर हम लोग माइक्रोस्पोर कल्चर करते हैं तो उसको एम्ब्रियोजेनेसिस कहेंगे। अगर साइटोकाइनिन के अगर स्ट्रक्चर की बात करें तो सिक्स फरफ्यूरल अमीनोप्यूरिन होता है। तो इस हिसाब से हमारा जो ऑप्शन सही होगा वो ऑप्शन नंबर हमारा टू हो जाएगा। तो ये देखिए कितना सिंप्लीफाइड क्वेश्चन था। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, following are the few statement for regeneration of plant from the explant. इसमें से कौन सा ऐसा स्टेटमेंट है जो कि रीजनरेशन से शो कर रहा है? Cytokinin is required for shoot development, ये बिल्कुल सही बात है क्योंकि प्लांट टिश्यू कल्चर लेबोरेटरी में साइटोकाइनिन ऑक्सिन का एक डेफिनेट रेशियो यूज़ किया जाता है। तो साइटोकाइनिन शूट डेवलपमेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और ऑक्सिन रूट डेवलपमेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर दूसरे सेंटेंस में लिखा है कि auxin is required for the shoot development, जैसा कि हमने अभी बताया रूट के लिए इंपॉर्टेंट है, तो ये रॉन्ग हो गया।
Auxin to cytokinin ratio is very important, ये बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है कि अगर आपको रूट का डेवलपमेंट करना है तो साइटोकाइनिन ऑक्सिन का रेशियो क्या रखना है। जैसे सपोज कि अगर आपको रूट का डेवलपमेंट करना है तो हाई ऑक्सिन लो साइटोकाइनिन, अगर आपको शूट का डेवलपमेंट करना है तो हाई साइटोकाइनिन लो ऑक्सिन, और अगर आपको कैलस फॉर्मेशन करना है तो ऑक्सिन और साइटोकाइनिन का रेशियो बराबर रखिए, बैलेंस रखिए। तो इसलिए ये ऑप्शन भी हमारा, ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है। इसके बाद next, jasmonic acid required for the both root and shoot development. Jasmonic acid पहली बात तो एक स्ट्रेस हार्मोन है और ये नॉन, मतलब कि जब स्ट्रेस होता है तो उस समय ये रिलीज होता है, और ये नॉन ट्रेडिशनल या नॉन क्लासिकल हार्मोन में आता है। ये इंडोजीनस मॉलिक्यूल होते हैं, हार्मोन की तरह काम करते हैं। तो ये रूट और शूट डेवलपमेंट में इनका टिश्यू कल्चर लेबोरेटरी में कोई यूज़ नहीं होता है। इस पर इवन रिसर्चेज होती हैं लेकिन इसमें रूट और शूट डेवलपमेंट में इसका कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है। तो इस अकॉर्डिंग हमारा जो ऑप्शन सही होगा वो ए एंड सी। तो इसमें फर्स्ट ऑप्शन हमें ऐसा दिख रहा है जो कि ए और सी सही है। हम्म, ये देखिए यहाँ पे ऑक्सिन और साइटोकाइनिन में किस तरीके से कॉन्सेंट्रेशन, जब ऑक्सिन का ज़्यादा साइटोकाइनिन का कम है तब डेवलपमेंट होगी। यहाँ पे जब साइटोकाइनिन का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा है ऑक्सिन का कम है तो क्या डेवलप होगा, ये दिया हुआ है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं जो कि नेक्स्ट क्वेश्चन इथाइलिन सिग्नलिंग पे दिया हुआ है। तो जब तक आपको इथाइलिन सिग्नलिंग नहीं पता होगी तब तक आप इस क्वेश्चन को नहीं कर पाएंगे, लेकिन फिर भी चलिए हम लोग ट्राई करते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, इससे पहले इथाइलिन सिग्नलिंग से पहले आपको कुछ चीज़ें यहाँ पे समझ लेनी है कि इथाइलिन सिग्नलिंग जब होती है तो इथाइलिन सिग्नलिंग का सिर्फ एक रिसेप्टर नहीं होता, इथाइलिन सिग्नलिंग के दो सब फैमिलीज होती हैं, मतलब कई टाइप के रिसेप्टर्स होते हैं, जैसे E T R one, E R S one, E I N four, E, E R S two, ये होता है। और ethylene signalling two component histidine kinase receptor होता है। जैसे साइटोकाइनिन के लिए होता है टू कंपोनेंट फॉस्फोरिले रिसेप्टर और इथाइलिन के लिए होता है टू कंपोनेंट सिस्टम। देखिए अभी लास्ट आपके डीबीटी एग्जाम में भी पूछा गया था कि टू फॉस्फोरिले टाइप रिसेप्टर किस में पाया जाता है, तो साइटोकाइनिन में पाया जाता है। तो आपको क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़ना है कि आपसे क्या पूछा जा रहा है, टू कंपोनेंट फॉस्फोरिले पूछा जा रहा है या टू कंपोनेंट फॉस्फो रिसेप्टर्स पूछा जा रहा है, उस पर डिपेंड करता है। और इथाइलिन रिसेप्टर जब इनएक्टिवेट होता है, इनएक्टिवेट हो जाता है, जब जैसे सपोज कि आपने सिग्नलिंग ऐसी पढ़ी होगी कि जब कोई भी लीगेंड, सपोज कि ये मान लीजिए कोई भी लीगेंड से किसी रिसेप्टर के जब बाइंडिंग होती है तो एक्टिवेशन हो जाता है उस रिसेप्टर का, लेकिन यहाँ पे जब इथाइलिन रिसेप्टर से बाइंड करता है तो रिसेप्टर इनएक्टिवेट हो जाता है। तो यहाँ पे कुछ नेगेटिव टाइप की सिग्नलिंग होती है। अब इसके बाद यहाँ पे अब अगर आपने इथाइलिन सिग्नलिंग नहीं पढ़ी तो पढ़ लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट सिग्नलिंग है।
फिर इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि इथाइलिन सिग्नलिंग के कंटेस्ट में कुछ सेंटेंस दिए हैं, वही हमें बताने। अनबाउंड इथाइलिन रिसेप्टर, अगर इथाइलिन रिसेप्टर से इथाइलिन ना बाउंड करे तो क्या पॉजिटिव रेगुलेटर की तरह रिस्पॉन्स हो सकता है? नहीं हो सकता है। भाई भले ही इथाइलिन रिसेप्टर इनएक्टिव होता है लेकिन सिग्नलिंग तो उसके बाद ही शुरू होती है, तो पॉजिटिव रेगुलेटर की तरह काम नहीं करेगा। There are, अभी हमने बताया कि बहुत सारी सब फैमिलीज होती हैं रिसेप्टर्स की। There are more than two ethylene receptors known to date, तो ये सेंटेंस हमारा सही है। The carboxyl terminal half of the ethylene receptor E T R one, जब इथाइलिन की सिग्नलिंग पढ़ेंगे तो आप वहाँ पे ई टी आर वन पढ़ेंगे। E T R one contain domain homolog to histidine kinase catalytic domain, जैसा हमने बताया कि टू कंपोनेंट टाइप का सिस्टम होता है, तो इस तरह के जो टू कंपोनेंट टाइप के सिस्टम होते हैं वो बैक्टीरिया में पाए जाते हैं। बैक्टीरिया के बाद यहाँ पे पाया जा रहा है इथाइलिन में। बाकी जितने भी आप देखेंगे रिसेप्टर्स देखेंगे वो सारे रिसेप्टर्स सीरीन थ्रियोनिन काइनेज होते हैं टाइप के होंगे, लेकिन यहाँ पे हिस्टिडीन काइनेज जैसा कि बैक्टीरिया में पाया जाता है वैसा यहाँ पे इथाइलिन के रिसेप्टर्स होते हैं। फिर ई I N to, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है इथाइलिन सिग्नलिंग में, इथाइलिन इनसेंसिटिव टू, जो कि ट्रांस मेम्ब्रेन नहीं होता है कि ये ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन को कोट करता है, वो इस तरीके से कुछ बाइंड होता है ई आर पे, यहाँ पे एक, एक डोमेन होता है और इससे इस तरह से ये बाइंड होता है, तो ये ट्रांस मेम्ब्रेन नहीं होता है। The E I N two mutation promote ethylene response, और ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है क्योंकि यही क्लीव होके न्यूक्लियस के अंदर जाके एज ए ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर काम करता है। तो इसीलिए ये क्या है कि अगर इसका म्यूटेशन कर दिया जाए तो इथाइलिन सिग्नलिंग नहीं चलेगी, लेकिन यहाँ पे ये क्या कह रहे हैं कि प्रमोट करेगा इथाइलिन रिस्पॉन्स को, तो इसलिए ये स्टेटमेंट भी हमारा रॉन्ग हो गया। तो दो स्टेटमेंट हमारे सही है, बी एंड सी, तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन बी एंड सी सही हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। In tissue culture experiment, in tissue culture experiment to initiated shoot from undifferentiated mass of cell, the medium must contain. Undifferentiated, undifferentiated का मतलब एट टू बी डेवलप, मतलब अभी तक इसको डेवलप होना है इनटू पर्टिकुलर वेरिएंट, किसी पर्टिकुलर फॉर्म में डेवलप होना है, इसीलिए इसको अनडिफरेंशिएटेड कहा गया। अभी ये ऐसी सेल्स हैं जिनको अभी डेवलप करना है किसी पर्टिकुलर फॉर्म में। तो टिश्यू कल्चर लैब में अगर शूट का इंडक्शन किया जाता है अनडिफरेंशिएटेड मास से, तो क्या चीज़ का इंडक्शन क्या किया जाएगा? शूट के लिए क्या चाहिए? हाई साइटोकाइनिन का कॉन्सेंट्रेशन चाहिए। तो इसमें देख लीजिए कहाँ पे हाई दिख रहा है साइटोकाइनिन का कॉन्सेंट्रेशन, यहाँ और यहाँ, लेकिन यहाँ ऑक्सिन भी हाई दिया है, इसलिए ये नहीं होगा। क्या होगा? हाई ऑक्सिन और लो, सॉरी हाई साइटोकाइनिन और लो ऑक्सिन, तो इसलिए हमारा ऑप्शन ये सही हो जाएगा, क्योंकि साइटोकाइनिन और ऑक्सिन ही रेगुलेट करते हैं साइकिल को। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जिसमें ये लिखा हुआ है following are the certain sorry Following are the certain fact about effect of abscisic acid on the development and physiological effect of plant. Hmm? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं the following are the certain fact about effect of abscisic acid. Abscisic acid की के बारे में यहाँ पे कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं जिनको हमें बताना है। Abscisic acid promote leaf senescence independent of ethylene. ये बिल्कुल सही है कि एब्सिसिक एसिड से सेनेसेंस प्रमोट होता है जो कि एथाइलिन इंडिपेंडेंट होता है। जैसे कि इथाइलिन जब सेनेसेंस करता है तो वो ऑक्सीजन डिपेंडेंट होता है, यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, तो ये स्टेटमेंट हमारा सही है। ABA promote shoot growth and inhibit root growth at low water potential. ABA, ABA एक जब वाटर स्ट्रेस होता है तो उस समय एबीए हार्मोन क्या होता है, आ, बनने लगता है और एबीए बहुत सारे ऐसे मॉलिक्यूल को, ऑस्मोलाइट्स को बनाने लगता है जिससे कि प्लांट स्ट्रेस से अपने आप को बचाए। जब प्लांट स्ट्रेस में है तो उस समय शूट का ग्रोथ कम होना चाहिए और रूट का ग्रोथ ज़्यादा होना चाहिए, लेकिन और वो भी low water potential, low water potential की पानी की कमी है जहाँ पे, तो यहाँ पे ये स्टेटमेंट हमारा रॉन्ग हो जाएगा। हम्म, क्यों, क्यों रॉन्ग हो जाएगा? क्योंकि यहाँ पे लिखा है ABA promote shoot growth and inhibit, जबकि ABA promote root growth, root growth को प्रमोट, प्रमोट करता है लो वाटर पोटेंशियल पे और शूट ग्रोथ को इनहिबिट करता है, तो इसलिए हमारा ये ऑप्शन रॉन्ग हो जाएगा। ABA inhibit gibberellic acid induced enzyme production, ABA inhibit gibberellic acid induced enzyme production. ABA क्या करता है? अब इसके बाद नेक्स्ट क्या है कि एबीए इनहिबिट, सॉरी एबीए क्या करता है, इनहिबिट कर देता है, क्योंकि ये एक डॉर्मेंसी वाला हार्मोन है। तो जब डॉर्मेंसी वाला हार्मोन है और जो डॉर्मेंसी ब्रेक करता है उस हार्मोन को क्या करेगा, इनहिबिट करेगा, तो इसलिए ये स्टेटमेंट हमारा सही है। Seed dormancy is controlled by the ratio of ABA and gibberellic. Seed dormancy, जब सीड डॉर्मेंसी में जाता है तो एबीए और जिब्रेलिक एसिड का एक कॉम्बिनेशन होता है। एबीए डॉर्मेंसी वाला हार्मोन है, जिब्रेलिक एसिड सीड डॉर्मेंसी को ब्रेक करता है। तो जिस समय सीड का डेवलपमेंट होगा उस समय एबीए ज़्यादा बनेगा, जिस समय सीड का जर्मिनेशन होगा उस समय जिब्रेलिक एसिड बनेगा, तो ये दोनों कंट्रोल करते हैं, तो ये भी हमारा स्टेटमेंट सही हो गया। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा statement A C and D हो गया, ए सी एंड डी। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं, which of the following plant hormone can mimic the det one mutation causing de etiolation and chloroplast in development in dark. De etiolation क्या होता है? डी इटियोलेशन का मतलब होता है डार्क ग्रोइंग सीडलिंग। जब किसी सीडलिंग को हम डार्क में ग्रो करते हैं तो उस सीडलिंग का कुछ मॉर्फोलॉजी ऐसे हो जाता है कि वो पेल येलो कलर का हो जाता है और उसका हाइपोकोटाइल लॉन्ग हो जाता है। हम्म, तो जैसा आपने कभी देखा होगा कि अगर हम दो प्लांट को लें या ग्रासेस को लें, और हम आपने शायद उसमें भी देखा होगा, जैसे जब नवरात्र की पूजा होती है तो वहाँ पे हम लोग कुछ रखते हैं, सीड्स रखते हैं और वो सीड्स देखेंगे तो येलो कलर के दिखते हैं और लंबे हो जाते हैं। और सेम सीड्स को अगर आप ऐसे जगह पे रखें जहाँ पे डार्क नहीं है तो वहाँ पे क्या होगा कि वो ग्रीन दिखेंगे, बहुत अच्छे से हेल्दी दिखेंगे। तो क्या होता है कि डी इटियोलेशन का प्रोसेस क्या होता है कि जो इटियोलेटेड सीडलिंग है, डार्क ग्रोन सीडलिंग है, उसको रिवर्स करना, डी इटियोलेशन, उस प्रोसेस को रिवर्स कर देना। मतलब कि जो इटियोलेटेड सीडलिंग है, etiolated seedling dark grown seedling को वापस अपनी नॉर्मल मॉर्फोलॉजी में आना और क्लोरोप्लास्ट के डेवलपमेंट करना, क्योंकि जो इटियोलेटेड सीडलिंग है वहाँ पे इटियोप्लास्ट डेवलप हो जाते हैं। इटियोप्लास्ट फर्दर क्लोरोप्लास्ट में डेवलपमेंट हो जाए उसके लिए कौन सा हार्मोन रिस्पॉन्सिबल है, तो ये एक फंक्शन है हार्मोन का, और ये कौन सा हार्मोन है, साइटोकाइनिन का ये फंक्शन है। इसके बाद नेक्स्ट है, a farmer growing a particular variety of grapes plant in wine yard observe the following. उसने एक फार्मर ने पर्टिकुलर प्लांट के ग्रेप्स प्लांट को ग्रो करा और इसके बाद उसने देखा कि क्या-क्या चीज़ें हो रही हैं, तो उसने क्या-क्या ऑब्जर्व किया। उसने ऑब्जर्व ये किया, पहला उसने ये ऑब्जर्व किया कि जो फ्रूट साइज थे वो नॉर्मली रिमेन स्मॉल, स्मॉल थे, नेचुरल सीड का एबॉर्शन हो रहा था, मतलब कि सीड एबॉर्ट हो जा रहे थे, और development of fungal infection as pedicel are small in size due to which moisture is retained in the branches of grape. Expert suggested spraying gibberellic acid during the fruit development. The treatment would be help to, uh, getting rid of. Means कि एक फार्मर था, वो ग्रेप्स का मतलब फार्मिंग कर रहा था, उसने देखा कि उसमें उसके जो फ्रूट साइज़ हैं वो छोटे हैं और सीड पूरे डेवलप नहीं हो पा रहे हैं, उससे पहले ही फ्रूट्स क्या हो रहे हैं, एबॉर्ट हो जा रहे हैं, गिर जा रहे हैं, इमेच्योर फ्रूट्स। और फिर उनका जो पेडिसल, पेडिसल क्या होता है, किसी भी फ्रूट्स का जो ये पार्ट होता है उसको पेडिसल बोलते हैं। तो जो पेडिसल है उसमें इन्फेक्शन हो जा रहा है। तो उसने किसी भी एक्सपर्ट से जाके पूछा जाके, तो एक्सपर्ट्स ने ये सजेशन दिया कि आप जिब्रेलिक एसिड का स्प्रे कर दो तो सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे। तो उस, उन्होंने आ, मतलब आप जिब्रेलिक एसिड का स्प्रे कर दीजिए तो प्रॉब्लम सॉल्व होंगे। अब सारे होंगे कि नहीं होंगे <laughs> यही आपको बताना है। वैसे तो हम बोल चुके हैं सारे ही प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे। कैसे होंगे, देखिए जिब्रेलिक एसिड क्या है, जिब्रेलिक एसिड स्टेम एलोंगेशन का काम करता है। हम्म? अब सपोज कि आपके पास एक ऐसे ग्रेप्स हैं, मान लीजिए ये आपके ग्रेप्स इस तरह के दिए हुए हैं। हम्म? तो यहाँ पे जो ये इसका जो पेडिसिल है ये छोटा है, क्योंकि अभी यहाँ पे कोई जिब्रेलिक, ये नॉर्मल है। लेकिन फिर जब उसमें जिब्रेलिक एसिड का स्प्रे किया गया तो क्या देखा गया कि जो पेडिसिल का साइज है वो बड़ा हो गया। जब पेडिसिल का साइज बड़ा हो गया तो जैसे मान लीजिए ये जगह छोटी है तो जो ग्रेप्स होंगे वो कम जगह, उनको कम स्पेस मिलेगा ग्रो होने के लिए। लेकिन जब पेडिसिल का साइज बड़ा हो जाएगा तो ग्रेप्स का साइज भी बड़ा हो जाएगा। जब ये एक दूसरे से टकराएंगे नहीं तो ये इमेच्योर अबॉर्ट भी नहीं होंगे। और जब पेडिसिल लंबा होगा तो मॉइस्चर कंटेंट भी इस पेडिसिल में बहुत लंबे समय तक नहीं रहेगा, जिससे कि यहाँ पे इन्फेक्शन होने के भी चांस कम हो जाएंगे। तो इस तरीके से जिब्रेलिक एसिड का स्प्रे करने से इन तीनों ही प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिल जाएगा अगर हम स्प्रे कर दें तो। इसलिए यहाँ पे ए बी सी तीनों ही होगा। फर्स्ट ऑप्शन हमारा दिख रहा है कि फ्रूट का साइज भी मतलब, जो छोटा रह रहा था बड़ा हो जाएगा, इमेच्योर सीड जो आ, आ, मतलब गिर जा रहे थे वो भी नहीं गिरेंगे, और जो पेडिसिल में इन्फेक्शन हो रहा था वो भी नहीं, वो सब क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि जब जिब्रेलिक एसिड का स्प्रे किया गया तो इसमें स्टेम इलोंगेशन हो रहा है, मीन्स कि ये पेडिसिल इलोंगेट कर रहा है, ये इलोंगेट कर रहा है, और इससे ये सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो जा रहे हैं। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे पढ़ते हैं। देखिए ये कुछ जिब्रेलिक एसिड के एप्लीकेशन है, जैसे कि इंक्रीज, देखिए यहाँ पे लिखा है एक्सिस इंक्रीज कर जा रहा है। अब मान लीजिए कि ग्रेप्स है, ग्रेप्स का एक्सिस अगर बड़ा हो जाएगा तो ग्रेप्स का साइज ऑटोमेटिक बड़ा हो जाएगा। जैसे मान लीजिए ये है, ये एक्सिस है, तो एक्सिस जितना बड़ा होगा उतना ग्रेप्स का साइज बड़ा बड़ा होगा। अगर छोटा एक्सिस होगा तो छोटा ग्रेप्स होगा। तो क्या है, increase the length of grapes axis and stem elongation, increase the height of sugar cane, elongation of apple fruits. Apple fruits जैसे कि मान लीजिए इसका भी एक्सिस बड़ा हो गया तो ये एप्पल्स भी बड़ा हो जाएगा। माल्टिंग में यूज होता है, प्रमोट सीड जर्मिनेशन, ये सब इसके फंक्शन है। ये भी सारे फंक्शन दिए हैं, breaking dormancy, parthenocarpy, induce floral initiation, sex determination, maleness cause करता है, जैसे कि ऑक्सिन फेमिनिटी कॉज करता है, इसी तरीके से जिब्रेलिक एसिड मेलनेस कॉज करता है, फीमेल फ्लावर को मेल फ्लावर में कन्वर्ट कर देता है। फिर प्रिवेंशन ऑफ सेनेसेंस में भी इन्वॉल्व होता है। तो ये कुछ इसके फंक्शन हैं। अब इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, a plant hormone that promote the acquisition of desiccation tolerance in developing seed. तो यहाँ पे बहुत सिंपल दिया है कि जब डेसिकेशन हो रहा है तो उस समय डेसिकेशन के लिए को अचीव करने के लिए कौन सा हार्मोन होगा, एब्सिसिक एसिड होगा। ये सिंपल से सारे फंक्शन रिलेटेड क्वेश्चन हैं। इसके बाद which of the following do not occur during the seed development. Seed development के टाइम कौन सी चीज नहीं होगी? सीड डेवलपमेंट मतलब सीड डेवलपमेंट का की एम्ब्रियोजेनेसिस हुई, इसके बाद फ्लावरिंग हुई, एम्ब्रियोजेनेसिस हुई, एम्ब्रियो बना, फिर इसके बाद अभी क्या हो रहा है कि अब सीड डेवलपमेंट हो रहा है। तो जब सीड डेवलपमेंट हो रहा है तो उस समय क्या क्या होगा, सीड मैच्योर, और सीड आपने अगर कोई भी सीड देखा हो तो सीड कैसा होता है, सीड ड्राई होता है। हम्म, तो सबसे पहले क्या होगा कि एक्यूमुलेशन ऑफ स्टोरेज प्रोटीन। अब इसमें पूछा डू नॉट, क्या ऐसा नहीं होगा, तो क्या होगा पहले हमें यही जान लेते हैं। एक्यूमुलेशन ऑफ स्टोरेज प्रोटीन, जो सीड डेवलपमेंट करेगा क्योंकि उसको आगे चल के जर्मिनेट होना है तो वो अपने अंदर प्रोटीन का स्टोरेज करेगा। Synthesis of L E A, late embryonic abundant protein, ये जो आ, मतलब सीड्स होते हैं जब डेसिकेशन की तरफ जाते हैं तो वो लेट एम्ब्रियोनिक अबेंडेंट प्रोटीन भी बनाने लगते हैं। डेसिकेशन करेंगे, डेसिकेशन क्या है, gradual removal of water, water को धीरे धीरे अपने से निकाल देगा सीड, आपने सीड ड्राई ही तो देखे हैं। और synthesis of gibberellic acid, gibberellic acid की सिंथेसिस बिल्कुल ना के बराबर होगी क्योंकि उस समय सीड डोरमेंसी में जा रहा है, तो डोरमेंसी में जाने के लिए सीड को एब्सिसिक एसिड की जरूरत है, ना कि जिब्रेलिक एसिड की। तो ये प्रोसेस नहीं होगा। ये प्रोसेस कब होगा, जब फर्दर सीड जर्मिनेट होगा तब जिब्रेलिक एसिड की सिंथेसिस क्या कहते हैं होगी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, following are the some statement for synthesis of jasmonic acid in plant. Jasmonic acid plant में देखिए अभी तक हमने आपको वैसे इसके प्रीवियस लेक्चर में भी बताया था कि क्लासिकल हार्मोन के साथ साथ नॉन क्लासिकल हार्मोन जैसे कि jasmonic acid, salicylic acid, brassinosteroids, polyamines, strigolactones, इन सब पे भी क्वेश्चन अब पूछे जाते हैं। इनकी सिंथेसिस पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इनकी सिग्नलिंग पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देखिए ये एक सिंथेसिस पे रिलेटेड क्वेश्चन है, जस्मोनिक एसिड की सिंथेसिस से ये क्वेश्चन आया है। तो जब तक आपको जस्मोनिक एसिड की सिंथेसिस नहीं पता होगी तब तक आप ये क्वेश्चन नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए जस्मोनिक एसिड की सिंथेसिस के बारे में डिटेल में दिया गया है। देखिए सबसे पहले क्या है, मेम्ब्रेन में एक लाइपेज लाइपेज एंजाइम होता है, वो अल्फा लिनोलिक एसिड बनाता है। फिर लॉक्स एंजाइम आता है, लॉक्स एंजाइम से थर्टीन एच पी ओ टी बनता है। फिर ए ओ एक्स एस एंजाइम आता है जो कि बनाता है थर्टीन ट्वेल्व थर्टीन ई ओ टी, और फिर ए ओ सी आता है, उससे बनता है ओ पी डी ए। ये बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। ये ओ पी डी ए ही एक ऐसा मॉलिक्यूल है, देखिए तीन जगह पे जस्मोनिक एसिड की सिंथेसिस हो रही है, क्लोरोप्लास्ट, पेरोक्सिसोम, साइटोसोल। पहला तो यही इंपॉर्टेंट चीज है, तीन जगह पे सिंथेसिस हो रही है, क्लोरोप्लास्ट, पेरोक्सिसोम, साइटोसोल। क्लोरोप्लास्ट में कहाँ से कहाँ तक हो रही है, अल्फा लिनोलिक एसिड से ओ पी डी ए का फॉर्मेशन हो रहा है। O P D A molecule A B C transporter के थ्रू ट्रांसपोर्ट होता है कहाँ पे, पेरोक्सिसोम में। तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट तो हमें यही लग रहा है कि कौन-कौन से ओ पी डी ए और ओ पी डी ए का ट्रांसपोर्ट होता है कहाँ से, क्लोरोप्लास्ट से पेरोक्सिसोम में। ओ पी डी ए एक बहुत इंपॉर्टेंट मॉलिक्यूल है। और कौन-कौन से एंजाइम इन्वॉल्व हो रहे हैं? Lipoxygenase, allene oxide synthase, allene oxide cyclase. तो ये आपको याद करना है, LOX, L O S, L O C. इसके बाद फिर ये यहाँ पे two oxo, two oxo cis three pentenyl cyclopropane one octanoic acid बनता है। फिर बीटा ऑक्सीडेशन होता है थ्री टाइम। अब जैसे ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है, बीटा ऑक्सीडेशन होता है थ्री टाइम और इसके बाद सेवन आइसोजस्मोनिक एसिड, आइसोमेराइजेशन होता है, जस्मोनिक एसिड बन जाता है, जस्मोनिक एसिड साइटोसॉल में ट्रांसपोर्ट होता है और इसके बाद फिर वो इस फॉर्म में कॉन्जुगेट्स के फॉर्म में पड़ा रहता है। ये एक्टिव है, ये कॉन्जुगेट्स के फॉर्म में इस तरह से पड़ा रहता है। अब हम लोग इस क्वेश्चन को करते हैं। टू ऑक्सो फाइटोडेकेनोइक एसिड, ये क्या है जो हमने अभी आपको बताया ओपीडीए। ओपीडीए बहुत ही इंपॉर्टेंट मॉलिक्यूल, ये क्या है? ओपीडीए प्रोड्यूस्ड इन क्लोरोप्लास्ट। कहाँ प्रोड्यूस होता है? क्लोरोप्लास्ट में। ट्रांसपोर्टेड पेरोक्सिसोम। तो ये सेंटेंस हमारा एकदम सही है। अभी जस्ट हमने बताया कि ओपीडीए एक ऐसा मॉलिक्यूल है जो कि क्लोरोप्लास्ट में बनता है और पेरोक्सिसोम में वो ट्रांसपोर्ट होता है। फिर दूसरा, action of lipoxygenase, allene oxide synthase, allene oxide cyclase take place in peroxisome. ये तीनों ही प्रोसेस कहाँ हो रहे थे? ये तीनों प्रोसेस पेरोक्सिसोम में नहीं हो रहे थे, क्लोरोप्लास्ट में। तो इसलिए ये वाला स्टेटमेंट हमारा रॉन्ग हो गया। फिर OPDA is first reduced then converted to jasmonic acid by the oxidation, hmm? Beta oxidation, ये भी हमने बताया था बीटा ऑक्सीडेशन के थ्रू होता है, तो ये भी हमारा सेंटेंस सही हो गया। फिर final production of jasmonic acid take place in chloroplast. Final production कहाँ पे? क्लोरोप्लास्ट में नहीं होता, फाइनल प्रोडक्शन या जो भी जस्मोनिक एसिड का होता है वो पेरोक्सिसोम में होता है, तो इसमें नहीं होता है। तो ये वाला स्टेटमेंट हमारा रॉन्ग हो गया। Action of allene oxide synthase and allene oxide cyclase take place in chloroplast, ये एकदम सही है। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा statement A C E, A C E, अब आप देख लीजिए यहाँ पे कौन होगा, ए सी ई, फोर्थ वाला ऑप्शन हमारा सही होगा। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। तो ये आप इस चार्ट को आप मतलब सॉरी इस फ्लो चार्ट को आप याद कर लीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे क्वेश्चन आते हैं अक्सर। फिर देखिए नेक्स्ट फिर क्या है, which of the following cell organelles are involve in biosynthesis of jasmonic acid through the octadecanoic signalling pathway. जो हमने पाथवे बताया वो ऑक्टाडेकेनोइक पाथवे है और वहाँ पे कौन कौन से चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं। तो पहले में दिया है क्लोरोप्लास्ट पेरोक्सिसोम, तो ये तो इन्वॉल्व होता ही है। दूसरे में दिया क्लोरोप्लास्ट माइटोकॉन्ड्रिया, तो ये रॉन्ग हो गया। माइटोकॉन्ड्रिया पेरोक्सिसोम माइट्रो माइटोकॉन्ड्रिया परऑक्सीसोम, तो माइटोकॉन्ड्रिया का इन्वॉल्वमेंट होता नहीं, गोल्जी बॉडी ये भी नहीं होता। तो क्या हो गया, क्लोरोप्लास्ट एंड परऑक्सीसोम। और अगर कहीं साइटोसॉल होता तो आप साइटोसॉल भी बता सकते हो, लेकिन मेनली दो ऑर्गेनल्स का इन्वॉल्वमेंट होता है, क्लोरोप्लास्ट और परऑक्सीसोम। इसके बाद next question, which one of the following plant hormone use two component histidine kinase receptor system for signal transduction. हम्म, तो ये हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं। Two component histidine kinase signal component system. देखिए अब एक बहुत क्वेश्चन कैसा पूछा गया, अगर सपोज यहाँ पे इथाइलिन भी होता, हम्म, इथाइलिन भी होता तो आप कह, तो आप इथाइलिन लगाते, लेकिन यहाँ पे इथाइलिन है नहीं, तो इथाइलिन और साइटोकाइनिन दोनों ही two component histidine kinase receptor को यूज करते हैं, लेकिन साइटोकाइनिन में एक एडिशनल वर्ड होता है फॉस्फोरिले, फॉस्फोरिले। तो बट होता टू कंपोनेंट सिस्टम है, लेकिन टू कंपोनेंट फॉस्फोरिले सिस्टम होता है और ये टू कंपोनेंट सिस्टम होता है। क्योंकि यहाँ पे इथाइलिन नहीं दिया गया तो इसलिए यहाँ पे हम लोग साइटोकाइनिन लगाएंगे। तो क्वेश्चन कैसा है उसके अकॉर्डिंग आपको अपना आंसर देना है। Among the following which is not involve in plant defence signalling pathway. Plant defence signalling में कौन इन्वॉल्व नहीं होता है, तो यहाँ पे चार हार्मोन दिए गए हैं और आप बहुत इजीली बता सकते हैं। जिब्रेलिक एसिड नहीं होता है, बाकी ethylene, jasmonic acid, salicylic acid ये सारे क्या होते हैं, डिफेंस में यूज होते हैं। और यहाँ पे पूछा गया है कि not involve, तो जिब्रेलिक एसिड। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। Following are the some statement regarding the plant growth hormone. Plant growth hormone के रिगार्डिंग कुछ सेंटेंस दिए हैं। Ethylene regulate abscission, ethylene abscission को रेगुलेट करता है, हाँ ये फंक्शन इथाइलिन का है, करता है। Gibberellic acid, gibberellic acid do not play any role in flowering. Gibberellic acid का तो जबकि मेन रोल ही फ्लावरिंग है, तो इसलिए ये ऑप्शन हमारा रॉन्ग हो गया। Auxin cytokinin promote cell division, promote करता है सेल डिवीजन को। Over expression of cytokinin oxidase would promote, over expression of cytokinin oxidase would promote the root growth, root growth. Over expression of cytokinin oxidase क्या रूट ग्रोथ को, शूट ग्रोथ को प्रमोट करेगा। एबीए इनहिबिट, एबीए इनहिबिट यहाँ पे ABA inhibit the root growth, ABA inhibit root growth and promote shoot growth. Abscisic acid inhibit करता है रूट ग्रोथ को, इनहिबिट करता है, यहाँ पे इनहिबिट आ रहा है जबकि प्रमोट करता है रूट ग्रोथ को और इनहिबिट करता है शूट ग्रोथ को एट लो वाटर पोटेंशियल, तो ये भी हमारा ऑप्शन रॉन्ग है। ABA promote leaf senescence independent of ethylene, ये हमारा सही है। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा A C N F, A C N F option सही हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, the dwarf plant pea allele use to Mendel was defective in which of the following. अच्छा, जो मेंडल ने जो एक्सपेरिमेंट किए थे उन्होंने सेवन प्लांट लिए थे, पी प्लांट लिए थे, तो उन्हें उस समय उन्होंने एक टॉल और एक ड्वार्फ प्लांट लिया था, तो उस समय तो उनको ये नहीं पता था कि वो जो उन्होंने प्लांट लिया है वो किस तरीके का प्लांट है, लेकिन बाद में उन्हें पता चला या बाद में लोगों को ये पता चला कि उस प्लांट में जो G A three hydroxylase enzyme mutate था, जो ड्वार्फ प्लांट था उसमें ये हार्मोन नहीं बन पा, सॉरी ये एंजाइम नहीं बन पा रहा था, इसलिए वो ड्वार्फ प्लांट था। लेकिन उन्होंने ट्रेट समझ के लिया था, लेकिन एक्चुअली में वो ट्रेट नहीं था, उसमें इस एंजाइम की कमी थी, म्यूटेशन था, इस वजह से वो ड्वार्फ प्लांट था। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, S adenosyl methionine is a precursor of which of the plant hormone. S adenosyl methionine, देखिए ये इथाइलिन की सिंथेसिस दी हुई है, इथाइलिन बायोसिंथेसिस दी है, और इसी में पूछा गया है कि S adenosyl methionine is a precursor of ethylene. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं S adenosyl methionine, S adenosyl methionine. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, given below are the name of phyto hormone in column one and associated feature function के बारे में हमें बताना है। तो ऑक्सिन का क्या काम है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इसीलिए हम बोलते हैं कि मैच वाले क्वेश्चन आप जरूर एक बार देख लिया करिए, मैच वाले क्वेश्चन बहुत ईजी होते हैं। ऑक्सिन, ऑक्सिन क्या करता है, पोलर ट्रांसपोर्ट करता है। पोलर ट्रांसपोर्ट क्या होता है कि ऑक्सिन एक ऐसा फाइटो हार्मोन है जो कि पोलरली ट्रांसपोर्ट होता है, बाकी कोई भी हार्मोन पोलरली ट्रांसपोर्ट नहीं होता है। इसको अपने दिमाग में बैठा लीजिए कि सिर्फ और सिर्फ ऑक्सिन पोलरली ट्रांसपोर्ट होता है, और उस ट्रांसपोर्ट की वजह होती है कि उन जहाँ पिन प्रोटीन के थ्रू ट्रांसपोर्ट होता है। अब ये जब हम कभी पोलर ट्रांसपोर्ट के बारे में बताएंगे तो हम वहाँ पे आपको इसको डिटेल में बताएंगे। जिब्रेलिक एसिड का काम क्या है, removal of seed dormancy. Cytokinin का काम क्या है, डिलेड लीफ सेनेसेंस। एथाइलिन का काम क्या है, epinasty, downward curvature of leaves को ईपीनेस्टी बोलते हैं। तो जब कोई स्ट्रेस होता है तो प्लांट अपने आप को बचाने के लिए ईपीनेस्टी बेंडिंग शो करते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा यहाँ पे जो सही हो जाएगा वो थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। इसी के साथ हम लोग इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, और ये फाइटो हार्मोन के जितने भी क्वेश्चन थे हमने सारे यहाँ पे आपको बताने की कोशिश की है। और अगर हम, आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को और शेयर करें। Thank you very much.